Hello everyone, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक की। CBSE बोर्ड के कोर्सेज के साथ साथ आपको अदर स्टेट बोर्ड के भी कोर्सेज अवेलेबल है इन हिंदी मीडियम, जैसे कि UP board, Bihar board, Delhi board के कोर्सेज प्रॉपर सिस्टमैटिक वे में। कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं होगी। डेली प्रैक्टिस सेट्स के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, प्रैक्टिस भी करते जाइएगा। ई बुक्स और E-Notes की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो भटकने की बात नहीं बनती। सो, आज का टॉपिक हमारा क्या है, क्या दिख रहा है आपको? The cold desert-Ladakh, है ना। इससे पहले जो क्लास में हमने हॉट डेजर्ट के बारे में देखा था, सहारा डेजर्ट के बारे में। अब हॉट हो गया, बारी आई कोल्ड की। बहुत हमने दिमाग को गर्म कर लिया, अब बारी ज़रा सा दिमाग को ठंडा कर ले, है ना। नहीं वैसे हम दिमाग को ठंडा गर्म नहीं करें, लेकिन डेजर्ट्स के फीचर्स जान रहे हैं कि किस किस टाइप के डेजर्ट वर्ल्ड में प्रेजेंट है। तो हॉट डेजर्ट की खासियत हर चीज़ हमने देखी सारे डेजर्ट की, जिसको हम रिवीजन भी करेंगे, रिवाइज भी करेंगे, क्योंकि भाई इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चैप्टर ही पूरा उस पर बेस्ड है, तो रिविजन करना तो बनता है। उसके बाद फिर आज के टॉपिक में आएंगे, तभी रिलेट करके चीज़ें चलेंगे। तो पहले तो आप क्या कर दीजिए, लाइक शेयर कर दो। पहले तो आप अपना काम कर दो। क्या करना है आपको, सिंपल सोबर सा काम, बिल्कुल लाइक और शेयर। लाइक शेयर करते हैं, उसके बाद जो सहारा डेजर्ट के बारे में चीजें पढ़ी थी उसको डिस्कस करते हैं, ठीक है। अगर हम मैं देखें फीचर्स या कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सहारा डेजर्ट, तो क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है सहारा डेजर्ट के? सबसे पहले चीज हमने क्या देखी थी, सबसे फर्स्ट चीज हमने क्या देखी थी यहाँ पे, it is it is a hot desert. सबसे पहले ये पता होना चाहिए इसके बारे में कि ये क्या है, बहुत गर्म रेगिस्तान है, हॉट डेजर्ट है, ठीक है। फिर हमने क्या देखा था, लार्जेस्ट डेजर्ट भी है, सबसे बड़ा डेजर्ट भी है, largest desert, largest desert in the world, दुनिया का सबसे बड़ा डेजर्ट भी है, ठीक है। और क्या देखा था हमने सहारा डेजर्ट के बारे में, ये कहाँ सिचुएटेड है, कौन से कॉन्टिनेंट में लोकेटेड है, it is located in Africa. कहाँ पे लोकेटेड है? अफ्रीका में लोकेटेड है। और क्या देखा था इसके बारे में, कितनी कंट्रीज को टच करता है ये, टच करते हुए जाता है क्योंकि बहुत बड़ा डेजर्ट है। It touches इलेवन कंट्रीज, ग्यारह कंट्रीज को टच करते हुए जाता है ना। ग्यारह कंट्रीज, जैसे हमने इजिप्ट, लीबिया वगैरह देखा था ना, तो ग्यारह कंट्रीज को टच करते हुए सहारा डेजर्ट निकलता है। तो ये खास फीचर्स या कैरेक्टरिस्टिक्स की हम बात करें जो बिल्कुल बेसिक हमें पता होनी चाहिए कि गर्म रेगिस्तान है और वर्ल्ड का सबसे बड़ा डेजर्ट है, अफ्रीका में लोकेटेड है, और अगर हम देखें क्या करता है, ग्यारह कंट्रीज को टच करते हुए चलता है। अब हमने अफ्रीका का मैप में देखा था, इमेज देखी थी, तो अफ्रीका में भी इतना हमने नोटिस करा था कि नॉर्दर्न पार्ट में था, मतलब ठीक है हम बोलते हैं ना इंडिया, इंडिया एक देश है तो हम बोलते हैं ना नॉर्दर्न इंडिया, सदर्न इंडिया, तो ऐसे ही अफ्रीका एक कॉन्टिनेंट है, तो अफ्रीका जो कॉन्टिनेंट है उसका नॉर्दर्न हिस्सा काफी कुछ जो नॉर्दर्न नॉर्दर्न पार्ट का बड़ा हिस्सा ये जो सहारा डेजर्ट है कवर करता है, ये हमने देखा था। यहाँ पे बारिश कैसी होती है, लो रेनफॉल है ना, रेनफॉल कैसी रहती है, बहुत ही कम, low rainfall, very low rainfall, बहुत ही कम रेनफॉल रहेगी। हमने क्या देखा था यहाँ पे, फ्लोरा एंड फौना के बारे में भी देखा था कि अगर हम बात करें फ्लोरा की, है ना, जो अगर प्लांट्स लाइफ या प्लांट्स कौन से कौन से यहाँ देखने को मिलते हैं, तो हमने डेट पाम वगैरह देखे थे और भी हमने प्लांट्स वगैरह देखे थे। फिर हमने देखा था अगर कैसा रीजन हो, ओएसएस वाला, है ना, जहाँ पे थोड़ा बहुत वाटर वाला एरिया मिलता है, पानी वगैरह मिलता है, तो लोग क्या ग्रो करते हैं, क्या ग्रो करेंगे लोग करते, डेट पाम हो गए, है ना, या क्रॉप्स हो गई तो वीट बार्ले एंड ऑल। और एनिमल्स हमें कहाँ क्या क्या मिलते हैं यहाँ पे, एनिमल्स हमें क्रोकोडाइल, मतलब एक ज़माने में नहीं, क्रोकोडाइल तो नहीं, क्योंकि क्रोकोडाइल तो पहले जब रिवर थी तो ज़्यादा देखने को अगर हम मिले, स्नेक्स है ना, लिजर्ड्स की हमें वैरायटी देखने को मिलती है, स्नेक्स देखने को मिलते हैं, ठीक है, और क्या देखने को मिलते हैं, ऑस्ट्रिच वगैरह। एक टाइम पे मतलब ये चीज़ें थी, लेकिन कॉमनली यहाँ पे अगर हम देखें स्कॉर्पियंस, स्नेक्स, है ना, ये चीज़ें यहाँ पे डेजर्ट में अगर हम बात करें फौना की तो हमें देखने को मिलती है एनिमल लाइफ। ओके, अब एक इसके बारे में इंटरेस्टिंग फैक्ट हमने क्या पढ़ा था, इंटरेस्टिंग फैक्ट हमने पढ़ा था कि एक ज़माने में सहारा डेजर्ट कैसा हुआ करता था, लश ग्रीन प्लेन हुआ करता था, है ना, ठंडा इलाका हुआ करता था और अच्छा खासा ग्रीनरी थी, है ना। लेकिन क्लाइमेटिक चेंज के कारण जो ग्रीनरी है सब खत्म हो गई, रिवर वगैरह भी थी वो भी खत्म हो गई। और हमने ये भी देखा था साइंटिस्ट को इवन फिश की बोन्स या स्केलेटन्स भी यहाँ देखने को मिली थी। तो रीज़न क्या हो सकता है इसका कि भाई सही बात है कभी ना कभी यहाँ नदी हुआ करती होगी, लेकिन उस अब वो नदी लुप्त हो गई, चली गई, सूख गई, है ना, वो एरिया ही सूख गया, पूरा एरिड रीजन हो गया, ड्राई हो गया, एक रेगिस्तान बन गया सूखा, ठीक है। तो क्लाइमेटिक चेंजेस के कारण बदलाव हुए। अगर हम बात करें टेम्परेचर की, है ना, temperature of Sahara, Sahara desert की टेम्परेचर की हम बात करें तो day, days and night, days में कैसा टेम्परेचर रहता है, ऑलमोस्ट फिफ्टी डिग्री तक पहुंच जाता है ना, ऑलमोस्ट 50 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है। अगर हम नाइट की बात करें तो टेम्परेचर कितना पहुंच जाता है, लगभग 0 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है। मतलब दिन में इतना गर्मी और रात में बहुत ठंडी, मतलब फ्रीजिंग कोल्ड, ऐसा फर्क आ जाता है, ठीक है। तो ये टेम्परेचर हमने देखा था कि ये चलता रहता है सहारा का। तो ये सारी चीज़ें हमने सहारा डेजर्ट के बारे में देखी थी। वहाँ पे हमने लोगों के ऑक्यूपेशन देखे थे, हमने ऑयल वगैरह का भी देखा था, लीबिया इजिप्ट वगैरह में ऑयल का भी रहता है, है ना। धीरे धीरे अब क्या करें, ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं। अब जैसे सॉल्ट रेट के कैमल्स के बदले किसका यूज़ कर रहे हैं, ट्रक वगैरह का यूज़ कर रहे हैं। तो अब लोग कैसी लाइफ अपना रहे हैं, जो नोमेडिक अगर हम देखें पीपल ट्राइब्स है, वो सिटी लाइफ को अपना रहे हैं, मतलब शहरों में जॉब्स वगैरह ढूंढ रहे हैं। तो ये सारे पीपल की लाइवलीहुड कैसे चलती है, क्या वो करते, सब हमने देखा था हमारी लास्ट क्लास में जब हम सहारा डेजर्ट गर्म रेगिस्तान को पढ़ रहे थे। नाउ अब किसके बारे में पढ़ने का वक्त है, the cold desert-Ladakh, ठंडे रेगिस्तान लद्दाख के बारे में पढ़ने की जरूरत है, है ना। कोल्ड डेजर्ट है कौन सा, लद्दाख। कहाँ है लद्दाख, ये देखो, ये पहचाना हुआ मैप लग रहा है। कौन सा मैप लग रहा है, किस कंट्री का, इंडिया का मैप है, है ना। ये हमारे इंडिया का मैप है ना, इंडिया। ये वाला पोर्शन है लद्दाख, नॉर्थ साइड मिलेगा ना हमें ये, ये, ये पूरा पूरा एरिया कौन सा है, लद्दाख, ठीक है, क्लियर हुआ। Ladakh is a cold desert lying in the Great Himalayas on the eastern side of Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir के ईस्टर्न साइड हमें देखने को मिलता है। कौन सा डेजर्ट, किसकी बात हो रही है, लद्दाख डेजर्ट की बात हो रही है। Lying in the Great Himalaya, जो कहाँ मिलता है हमें, ग्रेट हिमालय, है ना। The Karakoram range in the north and the Zanskar mountains in the south enclose it. Karakoram range अगर हम देखें नॉर्थ साइड में हमें कौन सी रेंज देखने को मिलती है, हमें काराकोरम रेंज हमें देखने को मिलती है इसके ऊपर, है ना। काराकोरम रेंज देखेंगे और नीचे कौन सी रेंज की बात हो रही है यहाँ पे, ज़ंस्कार माउंटेन साउथ से, इसको क्या करते, कवर करते, इसको क्लोज करते, ठीक है। ये देखो, इसको हटाते, ये जम्मू कश्मीर के ईस्ट में हमें देखने को मिलता है लद्दाख, ठीक है। Several rivers flow through Ladakh, Ladakh से बहुत सी रिवर्स होते हुए निकलती है, Indus being the most important among them. और इसमें से सबसे इंपॉर्टेंट रिवर कौन सी, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट रिवर की हम बात करें तो इंडस रिवर है। इंडस रिवर क्या आप देख पा रहे हैं, ये दिख रही है ना आपको इंडस रिवर, ये देखो, ये बह रही इंडस रिवर, ये देखो दिख रही ना इंडस रिवर, क्लियर? तो इंडस रिवर क्या है, इंपॉर्टेंट है इसमें। <clears throat> The rivers form deep valleys. अब रिवर क्या फॉर्म करती है, गहरी गहरी वैलीज को फॉर्म करती है। And gorges. Several glaciers are found in Ladakh, for example the Gangri glacier. अब बहुत से ग्लेशियर्स भी हमें देखने को मिलते हैं, ठंडा हो जाता है, बिल्कुल माइनस में रहता है, तो बिल्कुल बर्फ की शीट्स ग्लेशियर्स हमें देखने को मिलते हैं। और इसमें जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम देखें गंगरी ग्लेशियर, कौन सा ग्लेशियर की बात हो रही, गंगरी ग्लेशियर की बात हो रही, पूरा इलाका ये वाला देख रहे हो। Word origin, Ladakh is made up of two word. जो लद्दाख है दो वर्ड से बना है, ला meaning mountain pass and Dakh meaning country. दो वर्ड से बना है, ध्यान देना। ला मीनिंग, ला का मतलब होता है माउंटेन पास, ठीक है, और दाक मीनिंग कंट्री, दाक का मतलब क्या होता है, देश, कंट्री। क्लियर हुआ? कोई कंफ्यूजन तो नहीं किसके बारे में पढ़ रहे हैं हम, हमारे कोल्ड डेजर्ट यानी लद्दाख के बारे में पढ़ रहे हैं। तो लद्दाख क्या है, कोल्ड डेजर्ट है। कहाँ है ये बहुत ध्यान देना इंपॉर्टेंट है। लद्दाख जो है हमारा great Himalaya eastern side Jammu Kashmir के पास हमें देखने को मिलता है, जैसे कि हमें दिख ही रहा है। काराकोरम रेंज इसको नॉर्थ साइड से कवर करती है, है ना, मतलब इसके नॉर्थ में अगर हम बोले लद्दाख डेजर्ट है तो उसके नॉर्थ में ऊपर काराकोरम रेंज मिलेगी और नीचे क्या मिलेगा, ज़ंस्कार माउंटेन हमें देखने को मिलता है, जो इसको इंक्लोज करता है, कवर करता है। बहुत से रिवर्स लद्दाख के थ्रू बहती है, Indus being the most important among them, और उनमें से इंपॉर्टेंट सबसे कौन सी, इंडस रिवर है ना, जैसे कि अभी मैंने यहाँ पे हाईलाइट करी। रिवर्स क्या करती है, डीप वैलीज को फॉर्म करती है, भाई डीप डीप वैलीज बनती है, क्रिएट होती है। ग्लेशियर्स भी लद्दाख में हमें देखने को मिलते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हमने क्या देखा, जैसे गंगरी ग्लेशियर। लद्दाख का मीनिंग भी बहुत अच्छा है। लद्दाख का मतलब होता है, अगर हम ला की बात करें तो माउंटेन पास, अगर हम दाख की बात करें तो कंट्री, ठीक है। क्लियर हुआ, इतना समझ में आया कि नहीं आया? आगे बढ़ते हैं फिर, चलो। The altitude in Ladakh varies from about 3000 meters in Kargil to more than 8000 meters in the Karakoram. जो हाइट है, अगर एल्टीट्यूड की बात करें किसकी, लद्दाख की। The altitude in Ladakh, Ladakh का जो एल्टीट्यूड है कैसा है, कैसे वरी करता है, ऑलमोस्ट मतलब थोड़े से चेंजेस होते रहते हैं। कारगिल से लेके, मतलब यहाँ पे 3000 मीटर कारगिल से लेके मोर देन लगभग 8000 मीटर काराकोरम तक। Due to its high altitude, obviously बहुत हाइट में, the climate is extremely cold and dry. बहुत ऊंचाई पे, बहुत ज़्यादा ऊंचाई पे तो क्लाइमेट कैसा देखने को मिलता है, क्लाइमेट बहुत ज़्यादा ठंडा और सूखा, ड्राई मिलता है। The air at the altitude is so thin that the heat of the sun can be felt intensely. अब जो एयर है एल्टीट्यूड में कैसी मिलती है, हाइट में बहुत पतली है ना, तो जो हीट होती है सन की वो आराम से हम फील कर सकते हैं, मतलब हवा इतनी वो नहीं, बहुत पतली, बहुत कम हवा। The day temperature in summer are just above 0 degree and the night temperatures well below minus thirty degree Celsius. अगर हम दिन के टेम्परेचर की बात करें तो दिन का टेम्परेचर गर्मियों में, गर्मियों में दिन का जो टेम्परेचर है 0 डिग्री से ऊपर रहता है। क्या बात है, क्या बहुत बढ़िया, मतलब 0 डिग्री से गर्मियों में टेम्परेचर रहता है तो ठंडियों में क्या होता होगा, सोचो आप खुद ही। और नाइट में जो टेम्परेचर है कितना रहता है? माइनस थर्टी डिग्री से भी कम, सेल्सियस से भी कम। तो वाह, अब आप समझ लो कि कितनी ठंड होती होगी। जाना है, जाना है, घूमना है लद्दाख, समर्स में जाना, हाँ घूमने। It is freezing cold in the winters when the temperatures may remain below minus forty degree Celsius for, for most of the time. अब बात गर्मी की कर रहे थे, लो ठंड की बात भी यहाँ पे आ गई। ठंड में क्या रहता है? बहुत ही फ्रीजिंग है ना, बिल्कुल जमने वाली सी ठंडी रहती है, टेम्परेचर बहुत कम रहता है, जो किससे माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस से भी कम रहता है। ज़्यादातर मतलब ऐसे ही टेम्परेचर देखने को हमें मिलता है। क्लियर? तो क्या हमें बताया जा रहा है यहाँ पे तापमान की बात हो रही, तो हमने सारा डेजर्ट का तापमान देखा था, टेम्परेचर देखा था कि रात में पहुंचता है जीरो डिग्री सेल्सियस, लेकिन यहाँ पे जो हालात चल रहे हैं, यहाँ पे जो है, यहाँ पे तो दिन में ही, समर्स में ही जीरो डिग्री, और अगर बात करें नाइट में तो और कम, और ठंडियों में तो फिर क्या ही कहने, माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस तक। क्लियर? चलो। As it lies in the rain shadow of the Himalayas, there is little rainfall as low as 10 centimeters every year. ये कहाँ मिलता है हमें रेन शेडो जो है हिमालयाज के, तो यहाँ पे रेनफॉल बहुत कम होती है, लगभग कितनी, 10 सेंटीमीटर तक। एवरी ईयर कितनी रेनफॉल हो, हो पाती, 10 centimetre. The area experiences freezing winds and burning hot sunlight. ये एरिया क्या एक्सपीरियंस करता है, बिल्कुल ठंडी ठंडी हवाएं चलती है, है ना, और सनलाइट कैसी रहेगी, बहुत ज़्यादा चुभने वाली सनलाइट रहेगी। अगर जो सूर्य की किरणें आती हैं यहाँ पे कैसी लगती है, बहुत ज़्यादा चुभती है, क्योंकि हमने देखा ना जो एयर है कैसी रहती है, पतली लेयर रहती है एयर की, इसके कारण सनलाइट बहुत चुभती है। लेकिन हम बात करें हवा बहुत ठंडी चलती है। You will be surprised to know that if you sit in the sun with your feet in the shade, you may suffer from both sunstroke and frostbite at the same time. क्या बात है, ये तो बहुत इंटरेस्टिंग बात है, सरप्राइजिंग है, सच में सरप्राइजिंग है कि अगर आप सन के सामने बैठोगे, है ना, बैठोगे मतलब रोशनी में बैठोगे, सूर्य की रोशनी में बैठोगे, सनलाइट में बैठोगे, है ना, sun with your feet in the shade, है ना, आप सन के सामने बैठो और आपकी फी, जो फीट है वो शेड में रहेगी। You may suffer from both, आपको सनस्ट्रोक भी हो जाएगा और साथ में आप कैसे बन जाओगे, जम भी जाओगे, है ना, उसी सेम टाइम आपके पैर ये सब जम भी जाएंगे। मतलब इतनी ठंड है, ठंडी भी बहुत है और सन की जो हीट है वो भी बहुत तेज पड़ रही है। डू you know, भाई क्या नो करने के लिए बोल रहे हैं, Dras, one of the coldest inhabited place on earth is located in Ladakh. मतलब वर्ल्ड की सबसे ठंडी जगह हम कहते हैं, वर्ल्ड की सबसे, दुनिया की सबसे ठंडी जगह कौन सी है, द्रास, जो कहाँ लोकेटेड है, लद्दाख में लोकेटेड है। मतलब हमारे इंडिया में वर्ल्ड की सबसे ठंडी चीज जगह लोकेटेड है Dras. Ladakh is also known as Khapachan which means snowland. Ladakh को खापाचान भी कहा जाता है, जिसका मतलब क्या होता है, बर्फ की जमीन, बर्फ का लैंड, धरती किसकी, बर्फ की धरती। ठंडी है भाई, बहुत ठंडी है। इवन वर्ल्ड की जो सबसे कोल्डेस्ट प्लेस है वो भी यही है, तो ठंडा तो हो गई, तो उसको क्या बोलते हैं, खापा चांद भी कहा जाता है। चलो फ्लोरा एंड फौना, अब फ्लोरा एंड फौना कैसा है यहाँ पे, है ना, यहाँ पे वही फ्लोरा मतलब, अ, जो वेजिटेशन है कैसा है, फौना एनिमल लाइफ कैसी है। Due to high aridity the vegetation is sparse, मतलब भले ही यहाँ पे ठंड है लेकिन यहाँ पे क्या है, ये भी एरिड रीजन है, मतलब सूखा है ना, यहाँ पे वेजिटेशन क्या है, बड़ी मुश्किल से हो पाती है। कैसा रीजन है, ड्राई रीजन। कैसा रीजन है, ड्राई रीजन है, सूखा रीजन है। There are scanty patches of grasses and shrubs for animals to graze. अगर जानवरों को यहाँ पे चरना है ना तो यहाँ पे बहुत ही मुश्किल से घास वगैरह मिलती है और श्रब्स मिलते हैं, बड़ी मुश्किल से, बहुत ही कम। Groves of willows and poplars are seen in the valleys. During the summers, fruit trees such as apples, apricots and walnuts bloom. जो ग्रोव से किसके विलोज के पेड़ है, विलो और पोपलार्स है ना, ये हमें वैलीज में देखने को मिल जाते हैं भाई कहीं कहीं। और समर की बात करें तो कौन से पेड़, मतलब फल वाले जो पेड़ है कौन से, जैसे एप्पल का ट्री मिल जाएगा, एप्रिकॉट्स मिल जाएंगे, वॉलनट्स यहाँ पे उगते हैं। Several species of birds are sighted in Ladakh. पर बर्ड्स की जो है बहुत सी स्पीशीज हमें देखने को मिलती है, है ना। वो जो बर्ड्स की अलग-अलग स्पीशीज हम देखते हैं, जैसे कौन सी हो गई, रॉबिन्स हो गई, रेड स्टार्ट हो गई, तिब्बतन स्नो कॉक हो गया, है ना, रेवन हो गया, हुपो हो गया, ये बहुत कॉमन है यहाँ पे, है ना। तो यहाँ पे फ्लोरा फौना की हमें बात बताई जा रही है, तो ये हमारे फ्लोरा है, ट्रीज वगैरह, और ये हमारे फौना है कि कौन से बर्ड और एनिमल की स्पीशीज हम यहाँ देखते हैं। यानी यहाँ पे ध्यान रखना कि कैसा एरिया रहेगा, वेजिटेशन बहुत मुश्किल से हो पाती है, ग्रास वगैरह बहुत ही कम उग पाती है। क्यों? क्योंकि सूखा रीजन है, है ना, बारिश बहुत कम होती है। क्लियर? चलो, अगर आप सोच रहे हो ना ठंडा इलाका है तो बारिश होगी, ग्रास होगी, तो नहीं, ठंडा इलाका भी तो सूखा सूखा होता है, ड्राई रीजन होता है। मेन तो जो रोल रहता है, अगर ग्रास वगैरह की हम बात करें, कुछ भी उगने वगैरह की, तो पानी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो ऐसा नहीं कि ठंडा इलाका है तो पानी होगा, नहीं, ऐसा नहीं है, ड्राई रीजन है, ये ध्यान रखना। दोनों ही डेजर्ट हमने जो देखे, चाहे सहारा की बात करें चाहे लद्दाख की बात करें, ड्राई है, बारिश बहुत कम होती है, वेजिटेशन बहुत कम है, ये कॉमन चीज़ देखने को मिलती है। क्लियर? चलो, some of these are migratory birds. कुछ बर्ड कैसे माइग्रेट होकर आते हैं ना। The animals of Ladakh are wild goats, wild sheep, yak and special kinds of dogs. अब पहाड़ों में हमें जो बकरियां मिलती हैं वो भी जंगली बकरियां या जंगली भेड़ों की हम बात करें, याक की बात करें, और स्पेशल टाइप के डॉग्स हमें देखने को मिलते हैं, मतलब जो उस रीजन में सर्वाइव कर पाए, है ना। भगवान ने नेचुरली चीज़ ही ऐसी बनाई है कि जो उस रीजन में सर्वाइव कर जाए, तो ये वाइल्ड गोट्स, वाइल्ड शीप ये आराम से सर्वाइव कर पाते हैं वहाँ पे। The animals are reared to provide for milk, meat and hides. Animals क्या प्रोवाइड करते हैं? मिल्क, मीट और हाइड्स प्रोवाइड करते हैं animals. Yak's milk is use to make cheese and butter. जो याक है उसका दूध किस लिए काम आता है? चीज और बटर वगैरह बनाने के लिए काम आता है। The hair of the sheep and goat is use to make woollens. अब जो बकरी और जो भेड़ों के बाल हैं वो क्या बनाने के लिए काम आते हैं? वुलन्स बनाने के लिए काम आते हैं, ऊन बनाने के लिए काम आते हैं, ठीक है। डू you know भाई क्या नो करने के लिए बोल रहे हैं? द चीरू और the Tibetan antelope is an endangered species. Chiru और जिसे क्या बोलते हैं? चीरू और दी तिब्बतन एंटीलोप, है ना, चीरू और तिब्बतन एंटीलोप जिसको कहा जाता है, चीरू भी बोलते हैं। ये एक इंडेंजर्ड स्पीशीज है, यानी बहुत ही कम बची है, डेंजर जोन में है, समझ लो। It is hunted for its wool known as shahtoosh, which is light in weight and extremely warm. अब इसको क्यों एंडेंजर्ड है? इसका जो ऊन होता है बहुत ही अच्छी क्वालिटी का होता है, बहुत गर्म होता है, इसलिए इसकी हंटिंग की जाती है, ठीक है। इसलिए इसकी क्या करी जाती है, इसकी हंटिंग की जाती है। किस लिए? इसका जो ऊन है जिसका नाम क्या है, शाहतूश, इसके लिए, है ना। लालच, लोग चाहते हैं कि भाई अच्छा गर्म ऊन मिले, बढ़िया उससे बनाए हम स्वेटर वगैरह शॉल, तो हंटिंग करते हैं, इसीलिए इंडेंजर्ड स्पीशीज है। किसकी बात हो रही? चीरू, तिब्बतीन एंटीलोप। क्लियर? तो ये हमने क्या देखा, माइग-, जो बर्ड्स आते हैं वो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं। एनिमल्स जो स्पेशली हमें यहाँ देखने को मिलते हैं, जंगली ब-, हमें बकरी, जंगली शीप, भेड़ वगैरह, याक और स्पेशल काइंड्स ऑफ डॉग्स, है ना। एनिमल्स यहाँ पे जो रेयर करे जाते हैं किस चीज़ के लिए भाई, मिल्क, दूध वगैरह, मीट ये लोग देते हैं, इसलिए याक का मिल्क चीज़ और बटर बनाने के काम आता है। और जो हेयर है, बाल है शीप और गोट के, किस लिए काम आते हैं, वुलन, ऊन बनाने के काम आते हैं, ठीक है। चलो पीपल, अब लोगों की ज़िंदगी कैसे चलती है, लोग यहाँ पे कैसे सर्वाइव करते हैं, ये क्या है, थिक्सी मोनेस्ट्री। यहाँ पे खूब मोनेस्ट्रीज भी हमें देखने को मिलती Buddhist. Do you find any resemblance between the people of Ladakh and the inhabitants of Tibet and Central Asia? क्या आपको कुछ रिजेम्बलेंस, मतलब चीज़ें थोड़ी सी सेम लगती है जो लोग तिब्बत में रहते, मतलब लद्दाख में रहते हैं और जो लोग तिब्बत और सेंट्रल एशिया में रहते हैं, क्या इनके बीच में कुछ सिमिलैरिटीज देखने को मिलती है? लद्दाख को पता है क्या बोलते हैं? लद्दाख को लिटिल तिब्बत भी कहा जाता है। The people here are either Muslims और बुद्धिस्ट। यहाँ के जो लोग हमें देखने को मिलेंगे या तो मुस्लिम धर्म के होंगे या तो बुद्धिस्ट रहेंगे, ठीक है। In fact, several Buddhist monasteries dot the Ladakhi landscape with their traditional gompas. Some famous monasteries are Hemis, Thiksey, Shey and Lamayuru. ये देखो, ये है ना बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज। क्या क्या है बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज भी हमें देखने को मिलेगी, जिसको लद्दाखी लैंडस्केप है ना, यहाँ पे ट्रेडिशनल अगर पारंपरिक तौर पे किस चीज़ का, गोम्पास के साथ। कुछ फेमस जो मोनेस्ट्रीज कौन सी कौन सी है, हेमिस, थिक्सी, शेई और लमायुरु, ठीक है। चलो यहाँ पे ये ध्यान रखना, जो मेजर रिलीजन हमें देखने को मिलेगा लोगों का वो क्या रहता है, मुस्लिम और बुद्धिस्ट, ये ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। चलो, In the summer season, the people are busy cultivating barley, potatoes, peas, beans and turnip. Summer season में लोग क्या ग्रो करते हैं? समर सीजन में जो पब्लिक है, जनता है यहाँ की, कल्टीवेट करती है, बार्ले ग्रो करेगी, पटेटोज, पीस, बीन्स और turnip. The climate in winter months is so harsh that people keep themselves engaged in festivities and ceremonies.
जो क्लाइमेट रहता है ठंड में, ठंड मंथ में कैसा रहता है, बहुत ज़्यादा दिक्कत वाला, बहुत हार्श रहता है, है ना। तो लोग क्या करते हैं, खुद को बहुत सी फेस्टिविटीज़ और सेरेमनीज करते रहते हैं, उसमें इंगेज रखते हैं ना। बहुत से इनके त्यौहार, तीज त्यौहार वाली चीज़ें, सेरेमनीज ये चलती रहती है। The women are very hard working, जो औरतें हैं यहाँ की बहुत ज़्यादा मेहनती हैं। They work not only in the houses and fields but also manage small business and shops. ऐसा नहीं कि सिर्फ घर में या खेतों में काम कर रही है, और भी काम धंधा कर रही है, जैसे बिजनेस और शॉप्स को भी मैनेज करने का काम कर रही है। Do you know the finest cricket bats are made from the wood of the willow trees. अच्छा, क्रिकेट सबसे कॉमन ऐसा गेम है जिसको ऑलमोस्ट सभी पसंद करते हैं, और इंडिया में तो फिर क्या ही कहना है, हर गली गली पे हमें क्रिकेट खेलते हुए बच्चे दिख ही जाएंगे, ग्राउंड में प्रैक्टिस करते हुए, है ना, बड़े बच्चे चाहे छोटे भी, अंकल लोग भी इवन खेलते संडे संडे छुट्टी के टाइम मैंने देखा है। अब जो क्रिकेट बैट्स हैं, है ना, अगर फाइनेस्ट जो बहुत बढ़िया क्वालिटी के क्रिकेट बैट्स जो बनते हैं, है ना, वो किससे बनते हैं, किसकी लकड़ी से बनते हैं, विलो ट्री की लकड़ी से बनते हैं। आप अगर क्रिकेटर हो, आपको पसंद है क्रिकेट खेलना, तो ये तो आपको पता होना ही चाहिए कि जो क्रिकेट के बढ़िया क्वालिटी के बैट्स हैं वो कौन से पेड़ की लकड़ी से बनते हैं, विलो ट्री। क्या नाम है, विलो ट्री, ठीक है। चलो, Leh, the capital of Ladakh is well connected both by road and air. अगर हम बात करें लेह क्या है, किसकी कैपिटल है, लद्दाख की कैपिटल है, किससे कनेक्टेड है, रोड और एयर, है ना। आप एयर के थ्रू जा सकते हो, एयरवेज के थ्रू, रोडवेज के थ्रू जा सकते हो। The national highway one connects Leh to Kashmir valley through the Zojila pass. जो नेशनल हाईवे वन है, है ना, कनेक्ट करता है लेह को कश्मीर से, कैसे, कश्मीर वैली से, किसके थ्रू, जोजिला पास के through. Can you name some more passes in the Himalayas? क्या आप हिमालयाज में और भी ऐसे इंपॉर्टेंट पासेस के नाम बता सकते हो, मतलब जहां से गुजर सकते जाते हैं। ये क्या है, बारालाचा ला, नाम थोड़े ऐसे ही रहते हैं, ठीक है, बारालाचा ला पास एल्टीट्यूड, एल्टीट्यूड ये देखो लिखा हुआ है ना, पास है ये भी। Manali Leh highway crosses four passes, Rohtang La, Baralacha La, Longalacha La and Taglang La, है ना, थोड़े कैसे नाम है, तंगलंग, तंग कर रहे हो। The highway opens only between July and September when snow is cleared from the road. Obviously highway को कब खोलेंगे, जब ही खोलेंगे ना जब स्नो वगैरह नहीं हो, वरना लोग अटक नहीं जाएंगे, फंस नहीं जाएंगे। तो मनाली है ना, मनाली ले हाईवे क्या क्रॉस करती, चार हाईवे इसके अंदर आते, पासेस इसके अंदर आते, रोहतंगला, बारालाचा ला, लोंगलाचा ला और तंगलंगला, है ना। ये हाईवे कब से कब ओपन रहते हैं, ये जुलाई से सितंबर तक ओपन रहते हैं, इनके बीच में ओपन रहेंगे, है ना, जहाँ पे जो रोड में स्नो नहीं मिलेगी, है ना। नहीं तो देखा नहीं आप मूवीज़ वगैरह देखते हो या रियल में आप गए होंगे, मैं तो कभी गई नहीं ऐसे, घूमी नहीं इस तरीके से ऐसे इलाकों में, अच्छा जहाँ बर्फ़ जमी, स्नोफॉल मैंने अभी तक देखा भी नहीं है, लेकिन देख लूँगी कभी ना कभी, what is there, कोई टेंशन की बात नहीं है, ज़िंदगी पड़ी है अभी, ठीक है। लेकिन अगर आप में से किसी ने देखा होगा या टीवी भी देखते होंगे, मूवीज़ में देखा होगा, सीरियल्स में, तो देखा नहीं बर्फ़ जमी रहती तो ऐसे हटाते बर्फ़ को, गाड़ियाँ अटकी रहती पहाड़ों में, है ना। तो अब ऐसा रहेगा तो कैसे ओपन होगा, तो ये जब ही ओपन होता है जब स्नो नहीं रहती, ठीक है। चलो, Tourism is a major activity with several tourists streaming in from within India and abroad. Tourism यहाँ पे बहुत अच्छा खासा होता है, खूब लोग आते हैं घूमते फिरने के लिए, चाहे हम इंडियन लोगों की बात करें, चाहे हम बाहर के लोगों की बात करें, फॉरेनर्स की बात करें, बहुत आते लोग घूमने फिरने के लिए। Visits to the Gompas, treks to see the meadows and glaciers, witnessing ceremonies and festivities are important activities. कहाँ विजिट करते हैं? गोम्पास में विजिट करते हैं, है ना, जो है मीडोज को ट्रैक करते हैं, इसको देखते हैं, ग्लेशियर्स में विटनेस करते हैं, सेरेमनीज, फेस्टिविटीज जो भी होता रहता है उसको देखने आते हैं। Life of people is undergoing change due to modernisation. लोगों की जिंदगियां बदल रही हैं, क्यों? क्योंकि मॉडर्नाइजेशन आ रहा है, लोग मॉडर्न बन रहे हैं, बदलाव आ रहे हैं, चीज़ें थोड़ी सी अपग्रेड हो रही हैं। But the people of Ladakh have over the centuries learned to live in balance and harmony with nature, है ना। ठीक है, मॉडर्नाइजेशन आ रहा है, बदलाव आ रहा है, लेकिन जो लोग हैं लद्दाख में रहते हैं सदियों से, वो ये सीख चुके हैं कि कैसे हमें नेचर के साथ बैलेंस बना के चलना है। Due to scarcity of resources like water and fuel, they are used with reverence and care. Nothing is discarded or wasted. अब इनको बहुत अच्छे से पता है कि पानी और फ्यूल की बहुत ज़्यादा कमी है, है ना, तो चीज़ों को कैसे यूज़ करते हैं, जो संसाधन है, साधनों को बहुत ही सोच समझ के यूज़ करते हैं, क्योंकि उनको पता है कि कमी बहुत है, है ना, तो किसी भी चीज़ को बर्बाद नहीं करते, वेस्ट नहीं करते, फेंकते नहीं है, क्योंकि उनको पता है बड़ी मुश्किल से मिला है तो उसको कैसे कैसे रिसाइकल करके और तरीकों से यूज़ किया जाए, फेंका ना जाए, वेस्ट ना करा जाए। तो बहुत ज़्यादा अवेयर भी रहते हैं। क्यों? क्योंकि हमने देखा ना कि ये लोग बैलेंस और हारमोनी बना के रखते नेचर के साथ। ये क्या है? लद्दाखी वुमेन इन ट्रेडिशनल ड्रेस। देख लो भाई लद्दाखी वुमेन ट्रेडिशनल ड्रेस में, ये देखो इनकी ट्रेडिशनल ड्रेस, ठीक है, क्लियर हुआ। थोड़े से चाइनीज, तिब्बती, नेपालीज लोग जैसे ही लगते हैं, है ना। चलो, सो, इसी के साथ भाई हमारा जो Cold Desert-Ladakh की इंफॉर्मेशन एंड होती है और हमारा चैप्टर भी एंड होता है। चैप्टर जैसे कि मैंने पहले ही बोला था बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करती हूँ सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है। अगर आप और भी लेक्चर्स के वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, एप्लीकेशन और वेबसाइट पे देख सकते हैं। E-Notes और ई बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ये सारे के सारे, सारे के सारे हाई क्वालिटी के और 100% फ्री कोर्सेज आपको अवेलेबल है, जैसे कि CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths crash course, spoken English courses, ठीक है। आप हमें इस सारे प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं, जैसे कि व्हाट्सअप है, एक्स है, इंस्टा है, फेसबुक और यूट्यूब। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपना ख्याल रखें। Thank you so much for watching.